भाइयों और बहनों, सामाजिक सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध हमारी सरकार ने आदिवासी समाज के कल्याण से जुड़े बजट में भी लगभग 30% की बढ़ोतरी की है। इससे यवतमाल सहित महाराष्ट्र के अनेक जिलों को लाभ होने वाला है। ये फैसला आदिवासी भाई बहनों के लिए भाजपा सरकार की निष्ठा और उसकी प्रतिबद्धता का सबूत है। साथियों, जमीन हो, जंगल की पैदावार हो, पढ़ाई लिखाई हो, खेल से जुड़ी प्रतिभा हो, हर स्तर पर आदिवासियों के कल्याण के लिए व्यापक प्रयास हो रहे हैं। Jan Dhan से लेकर Van Dhan yojana तक जन समुदाय, जनजातीय समुदाय के बहन भाइयों के लिए काम किया जा रहा है। Jan Dhan yojana के तहत बैंकों में लगभग हर परिवार के खाते खुलवाए गए हैं, जिससे सरकार की हर मदद आपके खाते में सीधी मिलनी सुनिश्चित हुई है। अब कोई भी बिचौलिया आपके पैसे पर डाका नहीं डाल सकता। इसी तरह Van Dhan yojana के माध्यम से ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि जंगल से जो आप उपज लेते हैं उसकी बेहतर कीमत आपको मिल पाए। इसके लिए Van Dhan केंद्र बनाए जा रहे हैं। सरकार का जोर वन उपज के वैल्यू एडिशन पर है, मूल्य वृद्धि पर है। जब वैल्यू एडिशन होता है, मूल्य वृद्धि होता है, तो उपज की ज्यादा कीमत मिलती है। जैसे कि कच्ची इमली की कीमत कम होती है, लेकिन अगर उसको पैकेट में बेचा जाए या फिर चटनी बनाकर बेचा जाए तो ज्यादा कीमत मिलती है। साथियों, आप ये भी जानते हैं कि वन उपज पर जो समर्थन मूल्य सरकार देती है उसमें बीते साढ़े चार वर्ष में तीन बार बढ़ोतरी की गई है। दिसंबर में ही 23 उपजों का समर्थन मूल्य बढ़ाया गया है। इतना ही नहीं, इस दौरान सरकार द्वारा एमएसपी के दायरे में आने वाली फसलों को बढ़ाया गया है। जहां साढ़े चार वर्ष पहले जंगल से मिलने वाली 10 उपजों पर एमएसपी मिलता था, अब वो संख्या बढ़ाकर करीब करीब 50 हो चुकी है।